दोस्तों, पांड्या स्टोर सीरियल के बारे में, आज के एपिसोड के बारे में हम आपको आज बताने जा रहे हैं। तो पांड्या स्टोर के सीरियल के एपिसोड की शुरुआत प्रेरणा द्वारा छुटकी की खातिर पांड्या के घर छोड़ने से होती है। क्रिस कार के पीछे जाता है और उसे नहीं जाने के लिए कहता है। ऋषिता क्रिश को रोकती है और उसे छुटकी की खातिर अंदर जाने के लिए कहती है। शिवा को छुटकी के साथ देखकर रावी अंदर जाती है और शिवा के आने से पहले श्वेता को कमरे में जाने के लिए कहती है। श्वेता ने मना कर दिया। गौतम और रिश्ता कृष् के को अंदर लाते हैं। रावी कहते हैं कि अगर वह श्वेता को देखेंगे तो उनकी हालत और ख़राब हो जाएगी। रावी धारा से कहती है कि वह श्वेता की वजह से हर दिन इस घर में डर नहीं, डर कर नहीं रह सकती। वह चली जाती है। छुप, छुटकी पूछती है कि उसकी माँ कहाँ है। रिश्ता कहने वाली कि वह उसकी माँ है, लेकिन देव उसे रोकता है। वह उससे छुटकी के सच नहीं बताने के लिए कहता है क्योंकि इससे उसकी स्थिति और बिगड़ सकती है। वहाँ श्वेता कृष् का यह कहकर मजाक उड़ाती है कि वह उसे नहीं मार सकता। वह कृष् को उपहार के रूप में अपना हार प्राप्त कराने के लिए ब्लैकमेल करती है, यदि वह नहीं चाहता कि वह शिव को अपना चेहरा दिखाए। जैसे ही छुटकी श्वेता के ठिकाने के बारे में पूछती है, धारा धारा छुटकी को बताती है कि श्वेता का कमरा कहाँ स्थित है। छुटकी वहाँ जाती है, उसने श्वेता को गले लगाया। धारा सुमन से कहती है कि उसने शिव, उसे शिव की चिंता है क्योंकि वे श्वेता को घर के बाहर निकाल सकते हैं। दूसरी ओर रावी घर छोड़ने की, के लिए अपना बैग पैक करती हैं। इधर कृष् सुमन, कृष् सुमन और धारा के पास जाता है। गोद में सिर रखकर उसे गले से लगा लेता है। ऋषिता बेबस महसूस करते हुए फूट फूट कर, फूट फूट कर रोने लगती है। वह अपनी बेटी को यह नहीं बता पा रही है कि उसके सामने होने के बावजूद वह उसकी माँ है। वह यह कहते हुए रोती है कि छुटकी उससे नफरत करती है। देव उसे सांत्वना देता है कि उसे विश्वास दिलाता है कि वे अपने स्नेह से उसका दिल जीत सकते हैं, क्योंकि वह अब उनके साथ है। रिश्ता देव से छुटकी के साथ लेकर भाग जाने के लिए कहती है। बच्चे घर लौट आते हैं। वे डरे हुए शिव परिवार को उनकी शरारत के बारे में बता दें। वे भगवान से प्रार्थना करते हैं कि शिव सब कुछ भूल जाए। छुटकी बच्चों को देखती है और मुस्कुराती है। वह बच्चों को परेशान के करने के लिए लेने जाती है। कृष् सुमन और धारा से कहता है कि वह कुछ भी कर सकता है ताकि छुटकी यहाँ रहे, लेकिन प्रेरणा उसकी जीवन रेखा है, वह उसके बिना नहीं रह सकता। वह धारा से इस समस्या को हल करने के लिए कुछ अनुरोध करने के लिए कहता है। धारा का कहना है कि प्रेरणा उन सभी के लिए एक उम्मीद है। वह कहती है कि प्रेरणा का दिल बहुत ही बड़ा है, इसीलिए उसने परिवार की खातिर उसे छोड़ दिया है। क्रिस कहता है कि प्रेरणा ही सब कुछ है। धारा ने क्रिस को आश्वस्त किया। वह सोचती है कि श्वेता को घर से कैसे निकाला जाए।
आगे के एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि छुटकी बच्चों पर पानी छींटने, पानी छींटे मारती है और उन्हें परेशान करती है। धारा ने छुटकी को डांटा और उसे बच्चे से माफ़ी मांगने के लिए कहा। रिश्ता छुटकी का बचाव करती है और चीकू को दोष देती है। वह धारा से चीकू को काटने, डांटने के लिए कहती है, सॉरी, वह धारा से चीकू को डांटने के लिए कहती है। धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए। लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।